हाई फ्रेंड्स , वेल्कमट घृ चैनल काजले मीटोवर्मिं भूग्स तो आज मैं बनाने वाली हूं काले चने की सब्जी वर histile , आगे सब्जी बनाने के लिए मैं यहां पर लिएू कूकर कूकर गरम हो चुका है अब इसमें डालेंगे सरसो का तेल यह देखिए तेल जो है गरम हो चुका है अब मैं इसमें डालूंगी सुखी लाल मिर्च एक बड़ाई लाईची थोड़ा सा जीरा और दो तेज पत्ता इन सभी को इसमें डाल लेंगे एक डाल चीनी का तुकड़ा इसको चटकने रहें देखिए चटक चुका है तो मैं दो बड़ा प्याज जो है कटा हुआ इसमें बाल जाए और इसको चला गए इसको गोल्डें ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे प्याज को यहीं पर मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा नमत इससे जो प्याज जल्दी से पते जाता है देखिए यह जो है गोल्डें प्राउन हो चुका है अब इसमें मैं डालूंगी लेसुन और अड्रक का पेस्ट एक चमच इसको डालेंगे इसके बाद डालेंगे तनिया का पाउडर देलिस चमच इसको डालेंगे लाल मिर्च पाउडर हल्डी पाउडर काली मिर्च पाउडर कस्मीरी लाल मिर्च गरम मसाला कि इन सभी को अच्छे से चला लें आ यहां पर मेरे पास मसाले का पाणी छाल उसके डालें आप चाहें तो पानी की डालें पानी डालें से मसाला जो है जल्टा परिंचवी को डाल के अच्छे से गुलें कि कि इसे बाइएए नमक आपकी कह से हैं अच्छे से भून लेंकडाशवी स्वादानुसार नमक पहली नमक डालगों उसे नमक कर लें पहले भी नमक, पहले भी नमक डाल चुके हैं उसे की हिसाब से नमक डाले हैं अब इसके णffentlich करलें गफित को मसाले को टृाइ कर लें अच्छे से मसाले जो अफून चुका है अब इसे में घुड़ोडों नि सदग के लिए प्राइ करलें अब यहीं पर मैं डाल दूँगी इसमें हरा कटा दूए यह देखिए इसको मैं दो मेट के लिए भून दी हूँ अब इसमें डालेंगे पानी पानी को डाल कर मिक्स कर लेंगे पानी डाल दिये हैं अब इसका धकन बंद कर देंगे अब मीडियम आज पर 4-5 सीटी आने तक पकाए में यह देखिए चने का सबजी बंद कर घड़ी है आप भी इसे बनाए यह देखिए यह जो में चना गल चुका है आपको मेरा यह रेसिपी कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बता है चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, सेयर करें थैंक्यू सो मच आपको प्राइक प्राइक